दोस्तों, अगर आप वोलिवुड में काम करना चाहते हैं, एक्टर बनना चाहते हैं, नाम और शोहरत और पैसा कमाना चाहते हैं, तो एक चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, कभी किसी को कॉपी मन कीजिए, अपना एक अलग स्टाइल बने लिए, क्योंकि अपनी पहचान बनाने के लिए, अपना एक स्टाइल होना है, बहुत सबूरी है, आपने देखा होगा, जितने भी बड़े स्टार्स हैं, फेमस अक्टर्स हैं, उनका एक अपना स्टाइल है, हर एक की अपनी अलग पहचान है, कोई अपनी बॉड़ी की वज़े से फेमस है, कोई कोई दान्स की वज़े से फेमस है, कोई अपने टिपिकल स्टाइल की वज़े से फेमस है, तो इसी तरह से कुछ अपने अंदर एक अलग स्टाइल पैदा कीजिए, एक X-Factor पैदा कीजिए, क्योंकि एक्टिंग तो सभी करता है, लेकिन नाम कमाने के लिए, पहचान बनाने क एक पर्टिकुलर एक अपना स्टाइल होना बहुत सब्सक्राइब है, अगर आप किसी एक्टर की या किसी स्टार की कॉपी करते हैं, तो नॉर्मल लाइफ में ये चीज़ आपके लिए प्लस पॉइंट हो सकते हैं, हो सकता है कि आपके यार दोस्त, आपको किसी बड़े स् पॉइंट का काउट करते हैं, आपकी पहचान बनने में रुकावट डालती है, क्योंकि जब भी आप इंडस्ट्री में आते हैं और किसी स्टार को या किसी बड़े कॉपी करते हैं, तो आपकी अपनी पहचान जो है वो कहीं छुप जाती है, आपको लोग कैसे पहचानते ह जूनियर शालुक, जूनियर सल्मान, जूनियर अमिता या डुप्लिकेट शालुक, ये एक डुप्लिकेट का या जूनियर का ठपा आपके पर लग जाता है, और ये ठपा लगने के बाद, जब लोग जानने लगते हैं, तो उसके बाद इस इमेज से निकलना बहुत मुश तो इंडस्ट्री में आने से पहले इस चीज का ध्यान लगना बहुत जरूरी है कि इस तरह की चीजों को ना सामने लाया जाए ठीक है अगर आप किसी स्टार की किसी बड़े अक्टर की कौपी करते हैं तो ठीक है कर सकते हैं लेकिन सिर्फ इस चीज को लेके आगे मत बढ़िये कि आप किसी बड़े अक्टर को कौपी करते हैं क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे एक्टर्स आये हैं जो जूनियर अमिताब, जूनियर देवानन, डुप्लिकेट शारू, डुप्लिकेट शत्रुगन सिना इस तरह की पहचान लेके इंडिस्ट्री में आये और चले गए और लोग उनका ओरिजिनल नाम भी नही बस उन्हें इसलिए बुलाया जाता है फंक्शन्स में इवेंट्स में या फिल्म्स में या सीरियल्स में जहां जूनियर हमिताब जूनियर शारूप चाहिए वहां उस पर्टिकुलर एक्टर की ज़रूत नहीं होती वहां पे जरूत होती एक यार ऐसा एक्टर चाहिए जो जूनियर शारुट, डुप्लिकेट शारुट चाहिए या जूनियर मिताब चाहिए इस तरह से बलाए जाता है, उस एक्टर के नाम से भी नहीं बलाए जाता है तो इस चीज़ को बहुत ध्यान में रखने की ज़र होता है, अगर आप अपनी पहचान बनाना चाहते हैं, तो किसी भी बड़े एक्टर की कॉपी मत कीज़े, किसी स्टार को कॉपी मत कीज़े, अपना एक अलग स्टाइल बनाएए, अपने अंदर एक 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 स्टार पैदा क कीज़े, चाहे वो अच्छा है या बुरा है, लेकिन सबसे अलग होना चाहिए, ऐसी एक चीज़ पैदा कीज़े, जो आपको सबसे अलग है, थाइटे,